हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गौरव है। दोस्तों UPSI lover YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और यदि वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। और जिन भाइयों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बस 6-7 दिन की बात है, आपको पता लग जाएगा कि UPSI lover YouTube channel ने जितने 2 महीने से मेहनत की है और जो लोग मजाक उड़ाते हैं और गाली देते हैं उन सभी को एक सबसे बड़ा जवाब दे दिया जाएगा जब रिजल्ट आएगा, क्योंकि दोस्तों उसमें सारी स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। जो जो मैंने अपनी वीडियोस में बताया वो 101% ट्रू ना मिले ना तो बता देना, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ आप लोगों को। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कैरी फॉरवर्ड के नियम के बारे में थोड़ा समझाऊंगा और दूसरा मैं ये बताऊंगा कि जो कल डिसीजन आने वाला है हाई कोर्ट का, क्या यह डिले भी हो सकता है, क्या इसकी प्रोसेस है, सारी चीज़ मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और भाइयों इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना है, क्योंकि दोस्तों अब जो वीडियो आ रही हैं वो दिल से बन रही हैं। अब बिल्कुल जो भी है सारा कुछ आपके सामने 6 दिन 5 दिन के अंदर सारी स्थिति सामान्य हो जाएगी। दोस्तों रिजल्ट की खबर मैं आपको बता दूँ कि उजाला वालों ने जैसे विश्वकर्मा जी से बात इनकी हुई थी तो उन्होंने बोला 2 से 3 दिन में रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन उजाला वालों ने खुद अपनी तरफ से उसको 1 सप्ताह कर दिया है, जिससे कि यदि अभी उनके बयान पर रिजल्ट नहीं आया तो उनको पता है बहुत बड़ी दिक्कत आने वाली है उनको, इसलिए उन्होंने 1 सप्ताह का अधिकतम, मतलब 6 दिन का उन्होंने अधिकतम समय मांगा है, अधिकतम, और इससे पहले जारी हो सकता है। जैसा कि आप जानते हो कि UPSI lover YouTube channel ने 5 जून को, हाँ 5 जून को एक वीडियो बनाई थी और जिसमें यह कहा था कि 22 जून तक अधिकतम जो है आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो दोस्तों 22 जून तक देखो आ जाता है, वरना 2 दिन लेट होगा मुश्किल से। और भाई साहब 1-2 दिन तो यार इतना तो फैक्ट विश्वकर्मा जी भी नहीं बता सकते जितना आपको बता दिया है। और दोस्तों मैंने अपनी तरफ से नहीं बताया, मैं आपको फिर बोलता हूँ, जैसे ही उजाला की न्यूज़ आई, भर्ती बोर्ड कॉल वगैरह की और वहाँ पे हमने कॉल्स की, तो वहाँ के अनुसार उसके अनुसार हमने ये डेट बताई थी। और लेकिन बहुत से कैंडिडेट्स हमसे नाराज़ भी हो गए थे कि भाई आप तो झूठ बोलते हो। भाई साहब झूठ मैं नहीं बोलता, झूठ ये न्यूज़पेपर वाले गुमराह करते हैं तो उसके हिसाब से बोलना पड़ता है। आप मेरे को झूठा समझ लेते हो, क्योंकि दोस्तों सामने से डायरेक्ट मैं ही आपको मिलता हूँ और किसी का आपके पास ना कोई संपर्क सूत्र ना ही वो है, इसलिए दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है। अब 5 साल का आपका इंतजार खत्म होने वाला है। आपने सुबह की जो आर्टिकल थी वो देख ही ली थी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब बात करते हैं कि जो कल हाई कोर्ट का डिसीज़न 11 बजे आने वाला है, यदि डिसीज़न हमारे पक्ष में आता है दोस्तों 99% जो डिसीज़न है हमारे पक्ष में आ रहा है, इस बात के मेरे को पूरा भरोसा है दोस्तों, ये हमारे पक्ष में आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों यदि डिसीजन हमारे पक्ष में आता है तो हमारी भर्ती पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, दोस्तों पहले मैं आपको बता देता हूँ।
ये है कैरी फॉरवर्ड नियम। कैरी फॉरवर्ड नियम को हमारे जो कैंडिडेट्स थे 212, उन्होंने इसको चैलेंज किया था। जब उसको चैलेंज किया था, पहले क्या होता था, पहले कांस्टेबल वाली वैकेंसी में ये लोग क्या करते थे कि जैसे ही जिन लड़कों ने रनिंग पास करी और उन्हीं का फिर उन्होंने मतलब कि फाइनल रिजल्ट निकाल दिया, जितनी वैकेंसी हैं उतने ही लड़कों का फाइनल सिलेक्शन इन्होंने कर लिया। फिर उसके बाद ये किसी भी लड़के को ज्वाइनिंग नहीं देते थे। जो मेडिकल में आउट होते थे और जो ज्वाइनिंग में एब्सेंट होते थे वो सभी वैकेंसी खाली रह जाती थी, जिससे सरकार को फ़ायदा हो जाता था कि मतलब कि उन्होंने वैकेंसी तो निकाली 50,000 की, लेकिन वैकेंसी भरी 35,000 की, तो दिखाएंगे तो वो 50,000 और रियल में भरी 35,000 की, और जो 15,000 बची ना इनको उनको फ़ायदा हो जाता जिससे वो अपने आंकड़ों में ज़्यादा दिखा सकें। ठीक है दोस्तों, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला दोस्तों। यदि फैसला हमारे पक्ष में आता है तो उसके बाद final result आएगा। final result के बाद तुरंत ये waiting list निकालेंगे कि जैसे ही मेडिकल में जो लड़के एब्सेंट होंगे तुरंत उनकी waiting list लगा दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, जैसे मेडिकल में हुआ, मेडिकल के बाद फिर जो ट्रेनिंग में एब्सेंट होंगे, जेटीसी वगैरह जो भी कुछ होगा उनका ट्रेनिंग वहाँ एब्सेंट हुए, फिर दोबारा उनकी waiting list लगा दी जाएगी दोस्तों। अब ये हो सकता है क्योंकि दोस्तों हमारे 1000 से जो ज़्यादा लड़के हैं वो 31 मई को जा चुके हैं, 31 मई को, ठीक है, SSC GD में हमारे जा चुके हैं, ठीक है दोस्तों, और कुछ हमारे मेडिकल में भी निकलेंगे। तो दोस्तों कुल मिला के जितनी भी वैकेंसी सारी फिलअप हो जाएंगी, कोई भी बच्चा फाइनल मेरिट में नहीं लगेगा, waiting list लगेगी। दोस्तों आपको ही पता है, मैं ही एकमात्र ऐसा चैनल था जो सबसे पहले मैंने ही इस बात के बारे में सोचा था, मैंने waiting list यार लगनी चाहिए चाहे कैसा भी हो। तो दोस्तों आपको पता ही है, बहुत हमने भी मेहनत की थी, आपको ध्यान हो तो मतलब जब पोस्ट स्पीड पोस्ट करने के लिए जब बारिश हो रही थी तब गए थे, बहुत ऐसी वीडियोस बनाई थी मैंने, लेकिन भाई इतना जनसमूह का मतलब कि समर्थक मेरे को मिला नहीं। बात बस ये थी, कोई दिक्कत नहीं, जितना हमसे हो सका 1%, 2%, 0, 1% जो भी कुछ हो सका हमने किया दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों जैसे ही कल फैसला आता है हमारे पक्ष में तो कोई भी लड़का फाइनल लिस्ट में नहीं लेके लेगा, इस बात की मैं गारंटी आपको देता हूं दोस्तों। दोस्तों अब बात करते हैं कि जो ये फैसला है आपका ये कब तक आ सकता है। कुछ हमारे एग्जाम कैरियर वाले भाई हैं, अंकित फौजदार भाई हैं, ये बोल रहे हैं कि भाई कोर्ट का काम है, या तो ये अगली तारीख दे दें, अगली तारीख पर सुनवाई कर लें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अब ये सुनवाई की तारीख नहीं है, अब ये रिजल्ट की डेट है। दोस्तों मैं आपको इस चीज़ का प्रूफ भी दिखाऊंगा। दोस्तों फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो और जो आगे दिखाने वाला प्रूफ वास्तव में आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लेना, और जो भी आपके jailwarder के ग्रुप हैं आप उसमें इस वीडियो को जरूर शेयर करोगे। यदि आपको जो अगली खबर मैं आपको दिखा रहा हूँ वो पसंद आए तब, यदि पसंद नहीं आए तो कोई बात नहीं भाई साहब, लेकिन क्योंकि दोस्तों जैसा क्या होता है कि यदि अधिकतम लोगों के साथ हम जुड़ते हैं तो थोड़ा मोटिवेशन बहुत अधिक मिलता है, इस चीज़ को आप समझ सकते हो फ्रेंड्स। चलिए दोस्तों अब मैं आपको सुना देते हैं क्या अगली खबर।
दोस्तों कोई कोर्ट किसी ऑर्डर को अधिकतम 90 कार्य दिवस तक रिजर्व रख सकता है और यह समय सीमा समाप्त होने से पहले जज को फैसला सुनाना होता है। यह जज पर निर्भर करता है कि वो केस का फैसला रिजर्व होने के कितने बाद सुना दे। यदि जज किसी केस को लेकर किसी निष्कर्ष पर पहुंच चुके हैं तो वो 5 से 30 दिन के भीतर भी फैसला सुना देते हैं। दोस्तों पहली बात तो ये सुनवाई नहीं है, ये ओनली ना ही इसमें जज की सुनी नहीं, ना ही इसमें वकील की सुनी जाएगी, ना ही इसमें वो है हमारे याचीगण उनकी सुनी जाएगी। इसमें ओनली जज माननीय हाईकोर्ट के जो न्यायाधीश हैं वो अपना फैसला सुनाएंगे, बस फैसले को सुनाना है। इसकी जो अधिकतम लिमिट होती है 3 महीने होती है, लेकिन थोड़ा लॉकडाउन की वजह से रेस्ट्रिक्शन जो रखी थी तो लॉकडाउन की वजह से ये थोड़ा डिले हो गया, वरना 3 महीने के भीतर ही सुना दिया जाता। और जो आपका रिजल्ट था इसी की वजह से रुका हुआ पड़ा था। यार मेरे को पता था, आप लोग मानते थे मेरी बात, नहीं मानते थे दोस्तों, तो अब तो ट्रस्ट हो गया होगा तुमको भाई, मान लिया करो बात को, बिल्कुल आपको विद एविडेंस प्रूफ के जो खबर दिखाई जाती है दोस्तों। और आपका कल 11 बजे से आपकी सुनवाई हो जाएगी, मतलब कि वो ऑर्डर है उस पर काम चल जाएगा, फिर कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी लड़का फाइनल मेरिट में बिल्कुल नहीं निकलेगा। बस ये हमारा जो फैसला है ये हमारे पक्ष में आ जाए दोस्तों, और कुछ नहीं है। दोस्तों मैं आपको बताऊं, मेरी इस पर नज़र कई महीनों से थी। इसमें एक बार जो माननीय न्यायाधीश थे उन्होंने कहा था, मतलब कि सरकार से उन्होंने पूछा था कि ये बताइए कि आप इन पदों को भरते कैसे हैं, कैरी फॉरवर्ड कैसे करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जैसे जो 49,500 41,520 वाली भर्ती है, इसमें जो 5,000 पद रह गए हैं इनको हम अगली जो भर्ती निकालेंगे उसमें पूरा कर देंगे। तो उनमें माननीय हमारे हाईकोर्ट के न्यायाधीश थे, उन्होंने ये कहा था ठीक है आपकी बात सही है, आप उनको आगे कैरी फॉरवर्ड करके कर दोगे, लेकिन वो लड़के कहाँ पे जाएंगे जो 41,520 में या उस भर्ती में जिनकी लास्ट भर्ती थी। भाई ऐसे भी बहुत कैंडिडेट्स होंगे जिनकी मतलब कि वो लास्ट भर्ती थी और एज ओवर हो रही थी, पर उनको आप कैसे भर्ती करोगे। तो इसी पर ही जो सरकार का वकील था एकदम शांत हिल गया, उससे कुछ जवाब नहीं निकला, एकदम चुप रहा। ये चीज़ बहुत बड़ी है दोस्तों, मतलब कि फैसला है जो हमारे पक्ष में बिल्कुल आएगा। और भी बहुत बातें हैं केस की, क्योंकि मेरी इस पर बहुत पहले से ही निगाह थी, और आप कोई दिक्कत नहीं, हम जीत रहे हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों यदि वीडियो वास्तव में पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें दोस्तों। और जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ अब तो कर लो मेरे यार, इतनी आपको खबर दी जा रही है आप सोच भी नहीं सकते दोस्तों। आपके लिए ये गोल्डन वीक है, jailwarder वालों के लिए मंडे से आपका गोल्डन वीक चल रहा है, और इस वीक में आपको इतनी गुड न्यूज़ मिलेंगी आप सोच भी नहीं सकते। और आप सभी का सिलेक्शन ही हमारी प्राथमिकता है दोस्तों, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जब तक एक एक कैंडिडेट्स jailwarder का, fireman का सेलेक्ट नहीं हो जाता, तब तक upsi lover YouTube channel का देह पूरा नहीं होगा दोस्तों। यही हमारी आखिरी इच्छा और यही हमारा उद्देश्य है। ठीक है फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।